Very very good morning and welcome to my online classes. I am doctor Ashok Yadav. अब बच्चों हम बात कर रहे हैं एनिमल फिजियोलॉजी के विषय में। पिछले वीडियो में बच्चों हम लोगों ने डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के अंतर्गत ह्यूमन जीआईटी का जो सबसे लास्ट पार्ट था बच्चों, जिसको हम लोगों ने Large intestine के रूप में जाना था, तो Large intestine के बहुत सारे पार्ट्स के विषय में बच्चों हम लोगों ने जान लिया था, जिसमें बच्चों हम लोगों ने सीकम को बहुत अच्छे से जाना, कोलन को बहुत अच्छे से जाना, रेक्टम को बहुत अच्छे से देखा, साथ ही साथ बच्चों हम लोगों ने एनल कैनाल या एनस को भी बहुत अच्छे से पढ़ लिया था। जिसमें बच्चों हम लोगों ने ये देखा कि ह्यूमन जीआईटी जो होता है उसकी जो ओपनिंग होती है वो एंटीरियर अपर्चर के रूप में माउथ से स्टार्ट होता है और कहाँ तक होता है बच्चों, वो पोस्टीरियर अपर्चर के रूप में एनल तक होता है। ठीक बच्चा, अर्थात एनस तक जो होता है यह फैला होता है। तो अभी तक बच्चों हम लोगों ने ह्यूमन जीआईटी के अंतर्गत जो ह्यूमन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक होता है बच्चों, उनमें हम लोगों ने बहुत सब अर्थात बक्कोफेरेंजियल कैविटी को बहुत अच्छे से पढ़ लिया, ड्यूडिनम को बहुत अच्छे से पढ़ लिया, स्टमक को पढ़ लिया बच्चों, स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ साथ Large intestine के बहुत सारे फैक्ट्स को भी हम लोगों ने जान लिया है। आज आइए बच्चों हम Large intestine के आ, कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस के विषय में बात करते हैं। तो आइए बच्चों समय ज़ाया न करते हुए हम सीधे बात करते हैं functions of large intestine. Absorption. Since large intestine does not secrete any enzyme, so it is uh, uh, so it play minor role in the absorption of the minerals. अगर बच्चों हम ये देखें तो जो Large intestine होता है बच्चों, it is only responsible for the defecation और elimination of the waste material. ठीक बच्चों, तो Large intestine चूंकि बच्चों हमारे Large intestine से किसी प्रकार का कोई एंजाइम का सिक्रेशंस नहीं होता है, इसलिए चूंकि बच्चों जो भोजन के डाइजेशन कराने में जो रिस्पॉन्सिबल सब्सटेंसेस होते हैं वो कौन से होते हैं बच्चे, वो डाइजेस्टिव जूस होते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं। क्योंकि बच्चे हमारे Large intestine से किसी प्रकार का कोई डाइजेस्टिव जूस नहीं सिक्रेट होता, किसी प्रकार कोई एंजाइम सिक्रेट नहीं होता है, so it have no any important role in the absorption of the minerals as well as the water etcetera. ठीक बच्चों, तो चूंकि यहाँ से किसी प्रकार का कोई डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेशन नहीं होता, किसी प्रकार के डाइजेस्टिव जूस का सिक्रेशन नहीं होता बच्चों, इसलिए एब्जॉर्प्शंस में अर्थात फूड जो हमारे फूड के कंसिस्टेंसी होते हैं बच्चों, उनके एब्जॉर्प्शंस में इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता। ठीक बच्चों, फिर भी फिर भी कुछ सब्सटेंसेस का अर्थात कुछ मटेरियल का एब्जॉर्प्शन यहाँ होता है। कौन से बच्चे? Absorption of water, mineral salts, vitamins and some drugs continued until semi solid consistency of faeces is achieved. Very very most important बच्चों, अगर हम बात करें बच्चों तो ज़्यादा से ज़्यादा जो डाइजेस्टेड फूड मटेरियल्स का एब्जॉर्प्शन होता है बच्चों वो स्मॉल इंटेस्टाइन तक हो जाता है। बात करें अगर वाटर का बच्चों तो वाटर का एब्जॉर्प्शन हमारे स्टमक में भी होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। फिर भी जो कुछ बच बचे हुए वाटर होते हैं बच्चों, इनका एब्जॉर्प्शन हमारे Large intestine में भी होता है। ठीक बच्चों, अगर बात करें बच्चों तो Large intestine जो फिशेस पाई जाती हैं, जो स्टूल्स पाए जाते हैं, स्टूल्स में भी जो वाटर का कंटेंट होता है बच्चों, वो वाटर का कंटेंट जो होता है हमारे Large intestine के जो ल्यूमेन होती हैं उनकी दीवारें जो होती है उसको रिएब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। ठीक बच्चों, आ, जैसा कि पिछले वीडियोस में बच्चों हम लोगों ने जाना है कि जो हम लोग फूड मटेरियल्स लेते हैं बच्चों, तो फूड मटेरियल्स में जो वाटर के कंटेंट होते हैं वो भी हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन और Large intestine में पाए जाते हैं। तो Large intestine में किसका किसका एब्जॉर्प्शन होता है बच्चों? वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, मिनरल सॉल्ट्स का एब्जॉर्प्शन होता है, विटामिन के एब्जॉर्प्शन होते हैं और साथ ही साथ कुछ ड्रग्स जो होते हैं बच्चों उनका भी एब्जॉर्प्शन हमारे Large intestine में होता है। Until semi solid consistency of faeces is achieved, अर्थात इनमें वाटर का एब्जॉर्प्शन तब तक होता रहता है बच्चों जब तक जो लिक्विड काइम है वो सेमी सॉलिड अर्थात स्टूल के रूप में कन्वर्ट ना हो जाए। ठीक बच्चों, अगर बात हम करें बच्चों तो जो हम लोग जो भोजन लेते हैं तो सबसे पहले जो स्टमक में आता है भोजन तो वो किस रूप में होता है बच्चा, अर्थात एसिड का ड्यूडिनम से जो भोजन आता है वो बोलस के रूप में आता है। फिर जैसे ही वो भोजन हमारे स्टमक पहुंचता है बच्चे, वो एसिड के साथ मिक्स होकर एसिड काइम बना लेता है। फिर ये एसिड काइम जैसे ही हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के इलियम पार्ट में आता है बच्चे, वो लिक्विड काइम के रूप में हो जाता है। और फिर जब स्मॉल इंटेस्टाइन से हमारे स्टमक में आता है, Large intestine में आता है बच्चों, तो Large intestine में पहुंचते पहुंचते जितने भी वाटर होते हैं बच्चों, वो वाटर मैक्सिमम क्या होती है हमारे Large intestine की जो इंटेस्टाइनल ल्यूमेन है बच्चों वो एब्जॉर्ब कर लेती हैं और फिर वहाँ जो कंसिस्टेंसी ऑफ वाटर फूड है बच्चों वो धीरे धीरे सेमी सॉलिड या सॉलिड अवस्था में आ जाते हैं, जिनको हम फीसेस कहते हैं, जिनको हम मल कहते हैं, जिनको हम स्टूल कहते हैं। ठीक बच्चों, तो वाटर का एब्जॉर्प्शन, मिनरल सॉल्ट का एब्जॉर्प्शन, विटामिन का एब्जॉर्प्शन और कुछ ड्रग्स का एब्जॉर्प्शन जो होता है बच्चों हमारे Large intestine में होता है। परंतु यहाँ बहुत ज़्यादा एब्जॉर्प्शन का रोल नहीं होता है, क्योंकि हमारे Large intestine में किसी प्रकार का न तो कोई डाइजेस्टिव एंजाइम का सिक्रेशन होता है, न किसी डाइजेस्टिव जूस का सिक्रेशन होता है, इसलिए it have no any important role in the absorption of the minerals, water. ठीक बच्चों, अर्थात यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्प्शन नहीं होता। कुछ ऐसे जैसे हम फूड डाइटरी फाइबर्स का यूज करते हैं, कुछ ऐसे स्मॉल चेन फैटी एसिड्स होते हैं बच्चों जिनका एब्जॉर्प्शन स्मॉल इंटेस्टाइन तक नहीं हो पाता है, उनका एब्जॉर्प्शन हमारे Large intestine में होता है। साथ ही साथ कुछ सब्सटेंसेस का, कुछ फूड मटेरियल्स का डाइजेशन भी होता है, सच एज the cellulose. तो सेल्यूलोज का डाइजेशन कहाँ होता है बच्चों? हमारे सीकम पार्ट में होता है, Large intestine के पार्ट में होता है। It is very very most important. Bacteria present in large intestine that are harmless and uh, synthesizes vitamin K and folic acid are uh, E. coli, Enterobacter uh, aerogenes, Streptococcus faecalis and Clostridium perfringens. Very very most important बच्चों। कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं बच्चों, अगर हम बात करें बच्चों तो हमारे जैसे इस बायोलॉजिकल वर्ल्ड में बच्चों, अगर हम बात करें इस पूरे बायोलॉजिकल वर्ल्ड में, जब से मानव इस धरती पर इवॉल्व हुआ है तब से बच्चों बैक्टीरिया का मैमल के साथ, मानव के साथ बहुत गहरा संबंध रहा है। अगर हम बात करें बच्चों तो हम लोगों के शरीर में बहुत सारे, पता नहीं कितने हज़ार ट्रिलियंस बैक्टीरिया जो होते हैं, एक बार जब हम लोग ब्रीथ करते हैं, एक बार हम जब सांस लेते हैं बच्चों, तो हमारे एक ब्रीथ के साथ ट्रिलियंस बैक्टीरिया हमारे शरीर के अंदर पहुंच जाते हैं। अर्थात अगर हम देखें बच्चों तो हमारे स्किन पर, हमारे माउथ कैविटी में, हमारे बक्कल कैविटी में, हमारे नोज़ में, हमारे यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट में, हमारे large intestine में, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में, साथ ही साथ बॉवेल में बच्चों बहुत सारे ट्रिलियंस संख्या में बैक्टीरिया हमारे शरीर के अंदर पाए जाते हैं। इस प्रकार से ये हम लोगों का जो शरीर होता है वो बैक्टीरिया का घर होता है, जिसमें से अधिकांश बैक्टीरिया जो होते हैं बच्चों हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, जिनको नेचर ने हमारे शरीर में जो एक प्रकार का इम्यूनिटी सेल दिया हुआ है बच्चों, जो हमारे शरीर के अंदर जो हमारे सोल्जर्स तैनात हैं, हमारे सैनिक तैयार हैं, तैनात हैं बच्चों, वो ज़्यादा से ज़्यादा हार्मलेस जो बैक्टीरिया होते हैं, हार्मलेस वायरस होते हैं, जो फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं बच्चों, उनको क्या कर देते हैं बच्चों, मार डालते हैं। जैसे हमारे डेंड्राइट सेल हो गए बच्चों, टी सेल्स हो गए, बी सेल्स हो गए और पॉलीमॉर्फ हो गए, ठीक बच्चों, मोनोसाइट्स हो गए, न्यूट्रोफिल्स हो गए। तो ये जितने भी हमारे इम्यून सेल्स हैं बच्चों, ये क्या करते हैं, हार्मलेस जो हार्मफुल बैक्टीरिया हैं उनको मारने का काम करते हैं। परंतु बच्चों इनके बाद भी हमारे शरीर में कुछ ऐसे भी बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे लिए क्या होते हैं बच्चों, यूजफुल होते हैं, जो हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं, बेनिफिशियल्स होते हैं और हमारे शरीर के साथ, हमारे बहुत सारे आर्गन के साथ वो कॉमनसल बिहेवियर शो करते हैं, कॉमनसल नेचर को शो करते हैं, अर्थात उनसे हमको फ़ायदा होता है। ठीक बच्चों, तो अगर हम देखें बच्चों तो बहुत सारे बैक्टीरिया जो हमारे large intestine के अंदर पाए जाते हैं वो क्या होते हैं, हार्मलेस होते हैं और ये विटामिन के और फॉलिक एसिड का संश्लेषण करने का काम करते हैं। विटामिन के जो हमारे लिए ब्लड क्लॉटिंग का काम करता है, ब्लड का थक्का जमाता है बच्चों, वो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल्स होता है। तो इसका निर्माण कहाँ होता है बच्चों, large intestine में होता है, कुछ ऐसे बेनिफिशियल माइक्रोब्स के द्वारा होता है। परंतु बच्चों ये इतने अधिक अमाउंट में नहीं बनते, ये बहुत ट्रेस अमाउंट में बनते हैं। अर्थात अगर हम ये देखें कि विटामिन के जितना हमारे शरीर के अंदर फॉर्मेशन हो, हो रहा है उतने से काम चल जाए तो ये कतई नहीं हो सकता, ये बहुत ट्रेस अमाउंट में बनते हैं बच्चों, इसलिए हमको विटामिन के या फॉलिक एसिड बाहर से भी लेना पड़ता है। परंतु अगर हम देखें बच्चों तो ये हमारे लिए बेनिफिशियल्स होते हैं। जो बैक्टीरिया हमारे लार्ज, large intestine में प्रेजेंट होते हैं वो हमारे लिए हार्मलेस होते हैं और ये सिंथेसाइज करते हैं विटामिन के और फॉलिक एसिड का। और ये कौन-कौन से बैक्टीरिया हैं, जैसे बच्चों हम बात करें इकोलाई का, इंटेरोबैक्टर एरोजेंस का, स्ट्रेप्टोकोकस फिकैलिस का एंड क्लॉस्ट्रीडियम परफ्रिंजेस का। साथ ही साथ जो बच्चों आ, आ, क्या कहते हैं लैक्टोबैसिलस लैक्टिस बैक्टीरिया होता है बच्चों, ये सब क्या करते हैं, ये जितने बैक्टीरिया होते हैं बच्चों ये हमारे large intestine के अंदर ये फैकल्टेटिव इन एरोब्स अर्थात फैकल्टेटिव एनारोबिक बैक्टीरिया के रूप में पाए जाते हैं, जो हमारे फूड मटेरियल्स का क्या करते हैं बच्चों, फर्मेंटेशन करते हैं। और फर्मेंटेशन करने के बाद इसमें हमारे बहुत सारे हमारे Large intestine के अंदर गैस का प्रोडक्शन होता है, जैसे carbon dioxide, methane, hydrogen sulphide, hydrogen, ठीक बच्चों, नाइट्रोजन के गैसेस। तो इस प्रकार से अगर हम देखें बच्चों तो जैसे जो ये बैक्टीरिया होते हैं ये हमारे Large intestine में उपस्थित बहुत सारे ऐसे अनडाइजेस्टेड मटेरियल्स होते हैं जिनको ये डाइजेशन का भी काम करते हैं, उनका ये एनारोबिक फर्मेंटेशन कराते हैं और यहाँ क्या होता है बच्चों, गैसेस प्रोड्यूस होते हैं। साथ ही साथ ये विटामिन के और फॉलिक एसिड का क्या करते हैं बच्चों, प्रोडक्शन कराते हैं, which is useful for our body. ये ब्लड क्लॉटिंग का काम करते हैं बच्चों फॉलिक एसिड, ठीक बच्चों, सॉरी विटामिन के का, विटामिन के जो होते हैं वो ब्लड क्लॉटिंग का काम करते हैं। साथ ही साथ फॉलिक एसिड जो होता है बच्चों हमारे शरीर को हेल्दी बनाने के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, जिसका निर्माण कहाँ से होता है बच्चों, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ये क्या करते हैं, इनका फॉर्मेशन कराते हैं। It is very very most important. अगला जो इसका इंपॉर्टेंट रोल है बच्चों ये क्या है, the gases that produces in the intestine due to the food and drink consumption is excreted out by the large intestine in the form of the flatus, that is the wind. Very very most important बच्चों। अगर हम बात करें बच्चों तो हम लोग जो एक ब्रीद लेते हैं, जो एक सांस लेते हैं बच्चों, तो हम लोगों के सांस के साथ, हम लोगों के भोजन के साथ, हम लोगों के ड्रिंक के साथ, जो हम पानी पीते हैं बच्चों, उनके साथ जो होता है एयर के बहुत सारे कंटेंट, एयर के बहुत मात्रा हमारे शरीर, हमारे स्टमक के अंदर चले जाते हैं, हमारे Large intestine के अंदर चले जाते हैं। और ये कहाँ तक पहुँच जाते हैं बच्चों, सॉरी ये हमारे, हम जब मुँह से लेते हैं तो बच्चों ये हमारे स्टमक के, जैसा कि बच्चों पिछले वीडियोस में हमने बताया है कि बहुत सारे एयर के जो कंटेंट आते हैं बच्चों, ये स्टमक के ऊपर जो फंडस पार्ट होता है वो फंडस पार्ट में अर्थात कार्डियक के ऊपर जो सुपीरियर पार्ट होता है जिसको हम फंडस कहते हैं, फंडस में आकर जमा हो जाते हैं। साथ ही साथ कुछ गैसेस ये हमारे Large intestine तक पहुंच जाते हैं। और जैसा कि मैंने अभी अभी बात किया कि बहुत सारे ऐसे फूड का मटेरियल्स होते हैं जिनका फर्मेंटेशन होता है और फर्मेंटेशन के उपरांत बच्चों गैसेस का फॉर्मेशन होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ठीक बच्चों। तो इस प्रकार से जो गैसेस होते हैं वो कैसे बनते हैं, एनएरोबिक फर्मेंटेशन के द्वारा। एनएरोबिक जो माइक्रोब्स होते हैं बच्चों वो क्या करते हैं, उसको फर्मेंट करते हैं और फर्मेंट करने के बाद उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन का प्रोडक्शन अपने आप होता है। तो ये गैसेस कहाँ कलेक्ट हो जाती हैं बच्चों, Large intestine में। और ये Large intestine में जो इकट्ठा हो जाते हैं, साथ ही साथ जो हम लोग भोजन लेते हैं, जो हम लोग पानी पीते हैं, इसमें भी क्या होता है, एयर हमारे जीआईटी के अंदर चले जाते हैं और ये आकर कहाँ इकट्ठा हो जाते हैं बच्चों, Large intestine में इकट्ठा हो जाते हैं, जो फ्लैटस के माध्यम से, विंड के माध्यम से हमारे Large intestine से बाहर की ओर पास हो जाते हैं। ठीक बच्चों, तो जो गैस हमारे शरीर के हमारे Large intestine बनते हैं, जो हम बहुत सारे भोजन का जो डाइजेशन होता है बच्चों, वहाँ फर्मेंटेशन होता है, तो उससे गैस प्रोड्यूस होता है। और ये सब गैस क्या होते हैं बच्चों, हमारे Large intestine के द्वारा फ्लैटस के माध्यम से, विंड के माध्यम से बाहर की ओर पास आउट हो जाते हैं। ठीक बच्चों, it is very very most important. Food moves in large intestine by peristaltic movement, it is very very most important बच्चों।
जो हम लोग भोजन लेते हैं बच्चों, अर्थात जो लिक्विड काइम के रूप में भोजन हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन से नीचे Large intestine में डिसेंड होता है बच्चों, तो उसमें अधिक से अधिक मात्रा में जो वाटर होता है बच्चों वो हमारे ल्यूमेन के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और भोजन क्या हो जाता है बच्चों, सेमी सॉलिड या सॉलिड स्टेज में पहुंच जाता है, जिसको हम स्टूल या फीकल कहते हैं। ठीक बच्चों, तो ये क्या करता है बच्चों, ये जो लिक्विड काइम है वो हमारे Large intestine में जब आगे की ओर बढ़ता है तो ये भोजन का जो मूवमेंट होता है, फूड का जो मूवमेंट होता है बच्चों, वो किस किसके द्वारा होता है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के द्वारा। तो Large intestine में जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है बच्चों, जो एक प्रकार का प्रोपल्सिव मास मूवमेंट पाया जाता है, एक प्रकार का प्रोपल्सिव जो मास मूवमेंट क्रिएट होता है बच्चों, ये किसके द्वारा होता है, ये बहुत सारे हमारे रेक्टल मसल्स पाई जाती हैं। साथ ही साथ हमारे जो इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बनता है बच्चों, ये सब क्या करते हैं, भोजन को आगे धकेलने का काम करते हैं। हमारे जो स्मॉल इंटेस्टाइन के जो काइम एसिड काइम है बच्चों, सॉरी लिक्विड काइम है बच्चों, वो क्या होता है, आगे की ओर Large intestine में मूव करता है और इस मूवमेंट को हम क्या कहते हैं बच्चों, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। It is the type of the alternative contraction and relaxation of the food particles. ये क्या होता है, फूड पार्टिकल्स जो होते हैं बच्चों, अर्थात ये जो हमारी मांसपेशियां लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स जो होती हैं बच्चों, ये क्या करती हैं, अल्टरनेटिव कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशंस करती हैं और इसी प्रक्रिया को हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। और इस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के द्वारा भोजन आगे की ओर बढ़ता है। ठीक बच्चों, तो इसमें जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, रिस्पॉन्सिबल ऑर्गन्स होते हैं, वो कौन कौन से बच्चों, हमारा जो डायफ्राग्म होता है, साथ ही साथ जो हमारे एब्डोमिनल मसल्स होते हैं, longitudinal as well as the circular and oblique muscles होते हैं बच्चों, ये सब क्या करते हैं, हमारे भोजन को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, एक प्रोपल्सिव मास मूवमेंट क्रिएट करते हैं, जिनको हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। ठीक बच्चों, तो हमारे भोजन को कौन धकेलते हैं बच्चों, एक प्रकार के जो रेक्टल मसल्स होती हैं, साथ ही साथ बच्चों हमारे जो एब्डोमिनल इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बनता है, तो ये क्या करता है बच्चों, भोजन को आगे बढ़ाने का काम करता है। साथ ही साथ बच्चों जो इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बनता है तो ये एपिग्लॉटिस को बंद कर देता है, क्योंकि जब प्रेशर हमारे स्टमक के अंदर बनता है तो हमारा भोजन जो है बच्चों हमारे स्टूल्स के रूप में वो नीचे की ओर डिसेंड करता है, ऐसा नहीं कि ऊपर की ओर जाता है। क्यों? क्योंकि ऊपर के जितने भी वॉल्व हैं वो सब क्या कर हो जाते हैं बच्चों, बंद हो जाते हैं और हमारा जो भोजन है वो केवल नीचे की ओर डिसेंड करता है। ठीक बच्चों, तो अगला जो इम्पोर्टेंट है बच्चों वो क्या है, food move from the stomach to large intestine. Food moves from stomach to large intestine by the food mass movement commonly called as the gastrocolic effect. तो भोजन जो होता है बच्चों वो क्या करता है, हमारे स्टमक से Large intestine की ओर बढ़ता है, किसके द्वारा बच्चों, फूड मास मूवमेंट के द्वारा। फूड मास मूवमेंट जो एक प्रकार का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है बच्चों, इसके द्वारा भोजन जो होता है हमारे स्टमक से Large intestine की ओर नीचे डिसेंड करता है। ठीक बच्चों, और इस प्रकार के इफेक्ट को हम क्या कहते हैं बच्चों, गैस्ट्रोकोलिक इफेक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, गैस्ट्रोकोलिक इफेक्ट कहते हैं। क्यों बच्चों, कि जो भोजन होता है वो हमारे स्टमक से Large intestine की ओर जो डिसेंड करता है, इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं बच्चों वो क्या होते हैं, डायफ्राग्म होते हैं, हमारे इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर होते हैं, साथ ही साथ जो हमारे रेक्टल मसल्स होते हैं बच्चों, ये क्या करते हैं, भोजन को हमारे एक गति प्रदान करते हैं, एक प्रकार का प्रोपल्सिव मास मूवमेंट प्रदान करते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, gastrocolic effect. It is very very most important बच्चों। अगर हम बात करें कि जो हमारे फूड मटेरियल्स होते हैं वो स्टमक से Large intestine की ओर जो आते हैं, तो ये इस इफेक्ट को हम क्या कहते हैं बच्चों, गैस्ट्रोकोलिक। गैस्ट्रो मीन्स होता है पेट, एंड कोलिक जो होता है बच्चों वो कोलन की ओर आते हैं। तो स्टमक से कोलन तक पहुंचने वाला जो इफेक्ट होता है इसको हम गैस्ट्रोकोलिक इफेक्ट कहते हैं। और इस प्रकार का जो मोमेंट होता है उसको फूड मास मोमेंट कहते हैं। इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं बच्चों वो कौन है, डायफ्राम होते हैं, इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर होते हैं, ठीक बच्चों, जो हमारे, और साथ ही साथ जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं, जो सर्कुलर मसल्स होते हैं बच्चों, ये हमारे भोजन के लिए एक गति प्रदान करते हैं जिसको हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। It is a type of the क्या कहते हैं, alternate contraction and relaxation of the muscles, ठीक बच्चों। It is very very most important. अगला जो Large intestine का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है बच्चों वो क्या है, defecation. In defecation, mass movement transfer from the colon to the rectum and rectum excrete the waste product out. Very very most important. Defecation, defecation क्या होता है बच्चों, अर्थात elimination, elimination, elimination of the waste product which is indigested for our body. वो क्या होता है बच्चों, जो हम लोग शरीर में जो अपशिष्ट मटेरियल बचे रहते हैं, जो अनडाइजेस्टेड होते हैं, जिनका डाइजेशन नहीं होता है हमारे शरीर के अंदर, वो कहाँ आके इकट्ठा हो जाते हैं बच्चों, वो Large intestine में आकर इकट्ठा हो जाते हैं। और ये क्या होते हैं, कोलन से, अर्थात कोलन से ये फिर रेक्टम पहुंचते हैं और रेक्टम के द्वारा ये एनस के थ्रू ये क्या होते हैं, बाहर की ओर एलिमिनेट आउट कर दिए जाते हैं, एक्सपेल आउट कर दिए जाते हैं, अर्थात वेस्ट प्रोडक्ट को क्या कर देते हैं बच्चों, एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है, जिनको हम डिफिकेशन कहते हैं। तो डिफिकेशन क्या होता है बच्चा, अर्थात ग्रेजुअली जो धीरे धीरे हम अपने स्टूल्स को या फीकल को बाहर की ओर हम निकालते हैं, मल त्याग करते हैं, उसी को हम डिफिकेशन कहते हैं बच्चों। और ये क्या होता है, हमारा जो भोजन होता है, जो मास मूवमेंट होता है बच्चों, ये क्या करता है, हमारे भोजन को ट्रांसफ़र करता है कोलन से रेक्टम में, और रेक्टम के आगे फिर वो क्या होता है बच्चों, एनल कैनाल या एनस के द्वारा बाहर की ओर डिफिकेट हो जाता है, बाहर की ओर एक्सपेल आउट हो जाता है, बाहर की ओर एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है, जिसको हम डिफिकेशन कहते हैं। It is very very most important. तो डिफिकेशन कराने में भी हमारे Large intestine का ही रोल होता है, क्योंकि डिफिकेशन की प्रक्रिया कहाँ से होती है बच्चों, केवल Large intestine से होती है, ठीक बच्चों। और जो हमारे गैसेस का फॉर्मेशन होता है वो गैसेस भी कहाँ से निकलते हैं बच्चों, हमारे Large intestine के द्वारा, जिसको फ्लैटस कहते हैं। फ्लैटस के माध्यम से जो गैसेस का फॉर्मेशन हमारे Large intestine में होता है वो बाहर निकल जाता है। और Large intestine जो गैसेस का निर्माण होता है किसके द्वारा होता है बच्चों, अर्थात वहाँ जो माइक्रोब्स होते हैं वो हमारे जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल्स होते हैं, या कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिनका वो फर्मेंटेशन करते हैं, फर्मेंटेशन से जो प्रोड्यूस होते हैं गैसेस, उनको बाहर की ओर क्या करते हैं बच्चों, एक्सपेल आउट करने का काम करते हैं। It is very very most important.
In infants defecation is an involuntary action, very very most important बच्चों। अगर बात हम इन्फेंट की करें बच्चों तो जो शिशु होते हैं उनमें जो डिफिकेशन की प्रक्रिया होती है बच्चों वो इनवॉलेंट्री होती है, जो सेल्फ कंट्रोल नहीं हो पाता है, ठीक बच्चों। अर्थात वो क्या होते हैं, सेल्फ कंट्रोल नहीं होते हैं, या ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम के अंतर्गत नहीं होते हैं, अर्थात इनका जो डिफिकेशन होता है बच्चों वो अपने आप हो जाता है, ठीक बच्चों, अर्थात वो सेल्फ कंट्रोल नहीं हो पाता है और वो सॉरी वो मतलब ब्रेन के द्वारा कंट्रोल नहीं होता है बच्चों, अर्थात ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के द्वारा ये कंट्रोल नहीं होता है और वो स्वयं क्या होता है बच्चों, डिफिकेट होता है। एक प्रकार का ये इनवॉलेंट्री एक्शन है जो क्या होता है बच्चों, अपने आप कंट्रोल नहीं कर पाते और वो क्या होता है, अपने आप डिफिकेशन होता रहता है। तो बच्चों में क्या होता है, डिफिकेशन की प्रक्रिया कैसे होती है बच्चों, इनवॉलेंट्री एक्शन के द्वारा होता है जिसको वो कंट्रोल नहीं कर पाते, अपने आप डिफिकेशन हो जाता है। Defecation reflex developed in the age of the two to three years. और ये डिफिकेशन की प्रक्रिया बच्चों में कब डेवलप होती है बच्चों, दो से तीन साल की अवस्था में, दो सा, दो से तीन साल की अवस्था में डिफिकेशन की प्रक्रिया वो कंट्रोल करने लगते हैं, ठीक बच्चों। और जब तक ये इन्फेंट होते हैं तब तक इनमें जो डिफिकेशन की प्रक्रिया होती है वो इनवॉलेंट्री एक्शन के अंतर्गत आता है। It is very very most important. Defecation start when contraction of abdominal muscles and intra abdominal pressure increases. Very very most important बच्चों, हमारे शरीर में जो इनवेस्ट मटेरियल बनते हैं Large intestine के अंदर, उनका जो डिफिकेशन होता है बच्चों कैसे होता है, जब हमारे एब्डोमिनल मसल्स में कॉन्ट्रैक्शंस होता है, जो हमारे एब्डोमिनल मसल्स में जो लॉन्गिट्यूडनल और क्या कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल, सर्कुलर और ऑब्लिक मसल्स जो होते हैं बच्चों, उनमें जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, साथ ही साथ जो इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बनता है, हमारे पेट में ऊपर से जब प्रेशर बनता है बच्चों, जब ये बढ़ता है तब डिफिकेशन की प्रक्रिया होती है। अर्थात जो हमारे रेक्टल मसल्स पाए जाते हैं, जो स्फिंक्टर होते हैं बच्चों, हमारे स्फिंक्टर तभी खुलते हैं जब एब्डोमिनल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है, साथ ही साथ इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक बच्चों। उस समय क्या होता है बच्चों, हमारा एपिग्लॉटिस बंद होता हो जाता है और साथ ही साथ जितने स्फिंक्टर होते हैं वो ऊपर की अर्थात बैक फ्लो नहीं होने देते हैं और हमारे जितने भी इन्वेस्ट मटेरियल है वो नीचे की ओर क्या करते हैं बच्चों, डिसेंड आउट होते चले जाते हैं और अल्टीमेटली जितने भी अपशिष्ट मटेरियल है वो बाहर की ओर एक्सपेल आउट कर दिए जाते हैं। In adults defecation is a voluntary control. Adult में क्या होता है बच्चों, डिफिकेशन होता है वो वॉलंटरी कंट्रोल होता है, ठीक बच्चों। अर्थात बच्चों में ये इनवॉलेंट्री एक्शंस होता है जो स्वतः हो जाता है, उनको पता नहीं चलता है, परंतु अडल्ट में ये क्या होता है बच्चों, एक प्रकार का वॉलंटरी कंट्रोल होता है। It is very very most important. Feces is an semi solid brown colour mass and it is due to the stercobilin pigment. Very very most important बच्चों, ये जो फीकल होता है बच्चों वो सेमी सॉलिड होता है और इसका जो कलर ब्राउनिश कलर आता है बच्चों वो किसकी वजह से आता है, स्टरकोलिन, स्टरकोबिलिन एक पिगमेंट होता है बच्चों। जब आप पढ़ेंगे लीवर तो लीवर में हम बताएंगे बच्चों कि ये स्टरकोबिलिन कैसे बनता है। तो स्टरकोबिलिन एक ऐसा पिगमेंट होता है जिसकी वजह से जो हम लोगों का फीकल होता है बच्चों वो ब्राउनिश कलर का होता है, ठीक बच्चों। तो फीकल का नेचर कैसा है बच्चों, ये सेमी सॉलिड होता है और इसमें ब्राउनिश कलर होता है और जो ब्राउनिश कलर होता है it is due to the presence of the sterco स्टरकोबिलिन पिगमेंट। ठीक बच्चों, आप इसको रिमार्क कर लेंगे कि जो स्टूल का ब्राउन कलर होता है किसकी वजह से होता है बच्चों, स्टरकोबिलिन पिगमेंट होता है, इसकी वजह से हमारा जो फीकल होता है वो क्या होता है, ब्राउन इस कलर का दिखाई देता है। Anal sphincter is involuntary controlled and it opens when defecation start. Very very most important बच्चों, जो एनल स्फिंक्टर होता है बच्चों ये क्या होता है, एक इनवॉलेंट्री कंट्रोल होता है और ये तभी खुलता है जब डिफिकेशन स्टार्ट होता है। अर्थात जब डिफिकेशन की प्रक्रिया होती है बच्चों वो तभी खुलता है। It is under the control of the autonomic nervous system which is controlled by the brain. ये हमारे ब्रेन के द्वारा कंट्रोल होता है बच्चों, ये इनवॉलेंट्री कंट्रोल होता है। जब हमारा डिफिकेशन होना होता है, जब हमारा डिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू होता है बच्चों, तब ये क्या होता है, जो स्फिंक्टर होते हैं एनल स्फिंक्टर, ये क्या होते हैं बच्चों, खुल जाते हैं और आसानी से जो स्टूल है वो क्या होते हैं, बाहर की ओर डिफिकेशन हो जाता है, बाहर की ओर एक्सपेल आउट हो जाते हैं। It is very very most important. अब अगर हम बात करें बच्चों तो हमारे Large intestine में कुछ ऐसे एबनॉर्मेलिटीज़ भी हैं जो हो जाती हैं, तो आइए बात करते हैं हम कॉन्स्टिपेशन के विषय में। कॉन्स्टिपेशन क्या होता है? In constipation the faeces are retained within the colon as the bowel movement occurs irregularly. Very very most important बच्चों, जो कॉन्स्टिपेशन की कॉन्स्टिपेशन माने होता है बच्चों मलबद्धता। हमारे Large intestine बच्चों अगर ज़्यादा समय तक हम स्टूल को रोके रहें और पास आउट ना करें बच्चों, तो चूँकि हमारे जो ल्यूमेन होते हैं Large intestine की जो दीवारें होती हैं बच्चों, वो क्या करती हैं कि जो हमारे कंसिस्टेंसी ऑफ फूड होते हैं, जो हमारे इन्वेस्ट मटेरियल होते हैं, उनके कंसिस्टेंसीज क्या होते हैं बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को वो एब्जॉर्ब एब्जॉर्प्शन करने लगते हैं। जब ज़्यादा से ज़्यादा वाटर हमारे स्टूल से एब्जॉर्ब हो जाएगा बच्चों, तो स्टूल जो होता है वो बिल्कुल हार्ड बन जाता है, स्टोन स्टोन आकार का बन जाता है, इतना हार्ड हो जाता है कि फिर उसको डिफिकेशन करने में बहुत प्रॉब्लम होता है। ठीक बच्चों, क्यों? क्योंकि वाटर का ज़्यादा से ज़्यादा कंटेनमेंट कहाँ चला गया है बच्चों, Large intestine के ल्यूमेन द्वारा रीअब्जॉर्ब कर लिया गया है और वो जो स्टूल बचा हुआ है वो बहुत हार्ड हो गया है, क्योंकि वहाँ क्या हो गया, वाटर का लॉस हो गया, वाटर रीअब्जॉर्ब कर लिया गया है तो हार्ड बन जाता है, जिसको हम कॉन्स्टिपेशन कहते हैं। तो ये क्या हो जाता है बच्चों, अर्थात faeces retains within the colon, colon में बहुत दिन तक फीकल रिटेन हो जाते हैं, रखे रहते हैं और तो फिर क्या होता है बच्चों, जब उसमें लुब्रिकेशन ख़त्म हो जाता है, जब वाटर नहीं रहता तो बच्चों लुब्रिकेशन नहीं हो पाता, तो लुब्रिकेशन ख़त्म हो जाने की वजह से जो बॉवेल का मूवमेंट है बच्चों, वो जो बॉवेल का कॉन्ट्रैक्शन है वो क्या हो जाता है बच्चों, इरेगुलर हो जाता है, जिसकी वजह से एक प्रेशर नहीं बन पाता है और फिर हमारा स्टूल बाहर की ओर पास आउट नहीं होता। क्यों बच्चों, स्टूल पास आउट करने के लिए बच्चों लुब्रिकेशन की आवश्यकता होती है। तो जो हमारे Large intestine होते हैं बच्चों, इसमें गोबलेट सेल पाए जाते हैं और ये म्यूकस का सिक्रेशन करते हैं, जो भोजन को क्या करते हैं, जो हमारे स्टूल है बच्चों उसको चिकनाहट अर्थात लुब्रिकेशन प्रदान करते हैं। साथ ही साथ अगर वो वाटर के कंटेंट कुछ होते हैं तो वो क्या होता है बच्चों, बिल्कुल लूज होकर बाहर की ओर पास आउट हो जाता है। लेकिन बहुत दिन तक जब कोलन में पड़े रहेंगे और रिटेंस रहेंगे तो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा वाटर क्या होते हैं, रीअब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं ल्यूमेन के द्वारा और वो हार्ड बन जाता है, बिल्कुल इतना हार्ड हो जाता है कि स्टोन जैसा हो जाता है, फिर इसको पास आउट करने में दिक्कत होती है। अगर पास आउट होता है तो बच्चों जो ल्यूमेन की दीवारें हैं वो क्या होती हैं, टीयर एंड वियर कर जाती हैं अर्थात जो स्फिंक्टर है उस पर प्रेशर बनता है तो वो क्या होती है बच्चों, दीवारें फट जाती हैं, जिसकी वजह से ब्लडी डिस्चार्जिंग होता है। स्टूल के साथ क्या होता है बच्चों, ब्लड डिस्चार्ज होता है। तो ये कॉन्स्टिपेशन कहा जाता है। इस कॉन्स्टिपेशन क्या होता है बच्चों, हमारे पेट में दर्द होता है, हमारे बैकेट में पे, पे, पेन होता है, तो हमको बहुत दिक्कत होती है बच्चों, ठीक बच्चों। और ठीक से क्या होता है, जो गैसेस होती हैं बच्चों वो भी पास नहीं कर पाती हैं, क्योंकि वो क्या हो जाता है, एक जो रास्ता होता है बच्चों उसको जाम कर लेते हैं, और जिसकी वजह से सभी क्रिया क्या हो जाती है बच्चों, रुक जाती हैं। जैसा कि बच्चों आप इस फिगर में देखिए, तो ये देखिए, ये जो ये जो स्टूल्स आप देख रहे हैं बच्चों, ये बहुत हार्ड हो गए हैं। क्यों बच्चों? Due to the loss of the water. ज़्यादा से ज़्यादा वाटर का कंटेंट जो होता है, वाटर जो है बच्चों वो कहाँ चला गया है, Large intestine की दीवारों द्वारा अवशोषित कर लिया गया है, जिसकी वजह से ये हार्ड हो जाते हैं। इतने हार्ड हो जाते हैं कि स्टोन जैसे हो जाते हैं, फिर इनका एक्सक्रीशन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक बच्चों। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम डिफिकेशन कहते हैं, ठीक बच्चों। तो डिफिकेशन क्या होता है बच्चों, जब बहुत दिनों तक कोलन में हमारा भोजन रिटेंस हो जाता है, हमारा जो फीसेस है बच्चों वो रिटेंस बने रहते हैं, तो उसमें क्या हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रिजॉर्व कर लिए जाते हैं, जिसकी वजह से जो बॉवेल मूवमेंट है वो इम्प्रॉपर हो जाता है, अर्थात इरेगुलर हो जाता है और प्रेशर नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से डिफिकेशन की प्रक्रिया नहीं हो पाती है। It is very very most important. आइए बच्चों अगर हम बात करें दूसरे एबनॉर्मलिटीज़ के विषय में, तो ये डायरिया। आइए बात करते हैं डायरिया क्या होता है। The abdominal the abnormal frequency of the bowel movement and increased liquidity of the fecal discharge is known as the diarrhea. Diarrhoea क्या होता है बच्चों, जब हम Large intestine से जब हमारा भोजन सॉरी स्मॉल इंटेस्टाइन जब हमारा भोजन Large intestine में आता है बच्चों, तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जो भोजन के कंसिस्टेंसी होते हैं बच्चों वो लिक्विड काइम के रूप में होते हैं। वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा भोजन के साथ वाटर पाया जाता है बच्चों, जो बिल्कुल क्या होता है लिक्विड फॉर्म में होता है। और जैसे ही जैसे वो हमारे Large intestine में आता है बच्चों, वहाँ क्या होता है वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, और फिर वो क्या होता है जो हमारे कंसिस्टेंसी ऑफ वाटर है बच्चों वो सेमी सॉलिड अवस्था में बनकर क्या बना लेते हैं, फीकल बना लेते हैं या स्टूल बना लेते हैं। लेकिन डायरिया के कंडीशन में क्या होता है बच्चों, यहाँ जो बॉवेल मूवमेंट है वो बॉवेल मूवमेंट ठीक से नहीं हो पाता है। जो abnormal frequency of bowel movement होने के कारण क्या होता है बच्चों, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन इम्प्रॉपर हो जाता है, अर्थात वाटर का रीएब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से हमारे जो स्टूल्स है बच्चों वो बिल्कुल ढीला बना रहता है, और ढीला बना होने के कारण बच्चों क्या होता है, वाटरी डिस्चार्ज होता है। Increase liquidity of the faecal discharge is known as the diarrhoea. इसमें क्या होता है बच्चों, अर्थात बच्चों जब भोजन जो हमारे फीकल है या स्टूल जब टाइट नहीं हो पाते हैं, हार्ड नहीं बन पाते हैं, तो जो प्रेशर बनना चाहिए बच्चों वो प्रेशर नहीं बन पाता है, और हमारे जो ल्यूमेन है, हमारा जो Large intestine है बच्चों वो बिल्कुल स्लो आसानी से बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में ही क्या होता है वो स्टूल पास पास आउट होता रहता है, जो हम क्या कहते हैं बच्चों उसको डायरिया कहते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो बच्चों वाटर का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर क्या होता है लॉस हो जाता है, तो इसके वजह से हमारे ब्लड में भी वाटर की क्या हो जाती है बच्चों, कमी हो जाती है। क्यों? क्योंकि ल्यूमेन जो होता है वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, और ज़्यादा से ज़्यादा वाटर क्या होता है बच्चों स्टूल के साथ ही बाहर निकल जाता है, जिससे डिहाइड्रेशन हो जाता है। हमारे शरीर में क्या होता है बच्चों, वाटर की कमी हो जाती है।
ठीक बच्चों, तो इससे क्या होता है, हम लोगों को कमजोरी महसूस होता है, हम लोग क्या करते हैं बच्चों, रेस्टलेसनेस महसूस करते हैं। तो इस प्रकार से जो लिक्विडिटी हो जाता है बच्चों, हमारे जो फूड जो फीकल डिस्चार्जिंग में लिक्विडिटी हो जाता है, तो उस प्रकार का जो फीकल डिस्चार्जिंग होता है बच्चों, उसको हम क्या कहते हैं, डायरिया कहते हैं। तो डायरिया क्या होता है बच्चों, इम्प्रॉपर बॉवेल मूवमेंट होने के कारण क्या होता है बच्चों, वाटर का एब्जॉर्प्शन जो होता है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से वाटर डिस्चार्ज होता है। इसी वाटर डिस्चार्ज को हम क्या कहते हैं बच्चों, डायरिया कहते हैं। It reduces the absorption of food. तो ये क्या करता है बच्चों, अर्थात एब्जॉर्प्शन की प्रक्रिया क्या हो जाती है, डिमिनाइज्ड हो जाती है, रिड्यूस्ड कर जाती है। क्यों? क्योंकि बॉवेल मूवमेंट इम्प्रॉपर होने की वजह से क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर क्या होता है, लिक्विड फॉर्म में हमारे शरीर से बाहर की ओर पास आउट हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों, डायरिया कहते हैं। तो इस डायरिया के केस में अगर आप देखेंगे बच्चों, तो जो हमारा लूज मोशन होता है वो किस रूप में होता है, उस देखिए लूज स्टूल्स या डायरिया, जो हमारा लूज मोशन होता है बच्चों वो कैसा होता है, बिल्कुल राइस वाटर के रूप में होता है, राइस वाटर के रूप में डिस्चार्जिंग दिखता है। ठीक बच्चों, अर्थात जिस प्रकार से आप देखेंगे जो चावल पकाने पर ऊपर जो पानी होता है बच्चों, चावल के पानी जैसा वो दिखाई देता है। ठीक बच्चों, तो वा, वाटर राइस वाटर जैसा जो वाटरी डिस्चार्जिंग होता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, डायरिया कहते हैं। अगर हम बात करें बच्चों सिम्टम्स में कि जो डायरिया के सिम्टम्स होते हैं, अगर हमारे शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा वाटर का लॉस होगा, डिहाइड्रेशन होगा, तो क्या सिम्टम्स आते हैं डायरिया में? तो क्या होता है बच्चों, एब्डोमिनल पेन होता है, हमारे पेट में बहुत तेज़ी से सीवियर पेन होता है, स्पास्मोडिक पेन होता है, साथ ही साथ हमको फीवर समझ में आता है। क्या होता है बच्चों, फीवर, बुखार आता है। ठीक है बच्चों, अगर हम देखेंगे तो एब्डोमिनल क्रैम्पिंग होता है। ठीक बच्चों, एब्डोमिनल क्रैम्पिंग बहुत तेज़ी से क्रैम्प करके बहुत तेज़ी से स्पास्मोडिक पेन हमारे पेन स्टमक के अंदर शुरू होता है। ठीक बच्चों, साथ ही साथ म्यूकस और पस, म्यूकस पस और ब्लड क्या होता है हमारे स्टूल के साथ बाहर निकल जा, निकल जाते हैं। ठीक बच्चों, वॉमिटिंग होता है, डिहाइड्रेशन होता है। तो इस प्रकार के जो सिम्टम्स होते हैं बच्चों वो हमारे शरीर के साथ दिखाई देते हैं। तो ये डायरिया के सिम्टम्स रहे बच्चों। आज बच्चों हम लोगों ने large intestine के विषय में कंप्लीट अध्ययन कर लिया है। तो उम्मीद है बच्चों आपको हमारा लेक्चर समझ में आया होगा। अगर बच्चों हमारे वीडियोस आपको समझ में आए तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, अपने यार दोस्तों बच्चों इसको क्या करें बच्चों, इसको शेयर करें, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। हमारे जितने भी अपडेटेड वीडियोस हैं बच्चों आपके पास तक पहुँचे, इसके लिए बच्चों आप बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो हमारे जितने भी अपडेटेड वीडियोस हैं वो आपके पास तक पहुँचते रहेंगे। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।